सीन है कि सर्वर तो हमारा आ गया है, बट क्या है सर्वर पे कुछ इश्यूज आ रहे हैं, लोग मतलब डीडॉस भी आ रहे हैं। ऐसा नहीं कि मैं इसको एक्सेप्ट नहीं करूंगा भाई, जाहिर सी बात है डीडॉस भी आया, कल रात को भी बहुत डीडॉस आए, लेकिन इतने हैवी नहीं थे क्योंकि सर्वर चल रहा था। जो लोग कल रात को आरपी कर रहे थे उनको पता चल गया होगा डीडॉस आ रहा था, बार बार टीएस क्रैश हो रहा था, डीडॉस आ रहे थे, बट हम लोग उसको हैंडल कर पा रहे थे। लेकिन कुछ लोग इतने हाथ धो के पीछे पड़े हुए हैं एंड मेरे को लग रहा है कि वो बेचारे वो बेचारे पैसे लगा रहे डीडॉस मारने के लिए, लाइक फुल, या तो पैसे लगा रहे डीडॉस मारने के लिए या तो वो कार्डिंग कर रहे हैं। जहाँ तक मुझे लगता है उनकी औकात नहीं पैसे लगाने की, तो वो कार्डिंग कर रहे होंगे, तो कार्डिंग कर करके डीडॉस मारे जा रहे मारे जा रहे। तो मेरे पास ये क्वेश्चन है कि why DDoS attack, why? Because in the end तो हम लोग इंडियन कम्युनिटी के लिए काम कर रहे हैं, राइट? हम लोग इंडियन कम्युनिटी के लिए ही हमने सर्वर बनाया ताकि सब आरपी खेल सके, आरपी एंजॉय कर सके, आरपी सिनेरियो अच्छा हो इंडिया का, बाहर के लोग भी जाने के इंडिया में भी लाइक आरपी बहुत अच्छी होती है। हम तो लाइक ओवरऑल इस चीज़ के लिए हम काम कर रहे हैं। सो देन फिर देन वाई डीडॉस यार, वाई डीडॉस, ये मेरा क्वेश्चन है। तो इसके मेरे पास दो आंसर है, लाइक दो आंसर है मेरे पास इस चीज़ के। पहला आंसर मेरे पास ये है कि लाइक मैंने ऐसा सुना है लोगों से, ये जो दो आंसर थे ये मेरे पर्सनल मेरे आंसर नहीं, बट ऐसा मैंने सुना है लोगों से। तो इसमें से पहला आंसर ये था कि जो लोग खेल नहीं पाते या जो लोग आ नहीं पाते या जो लोग you know कुछ कर नहीं पाते बेसिकली, तो वो शायद ट्राई करते हैं मे बी डीडॉस करने का, क्योंकि वो चीज़ एंजॉय नहीं कर पा रहे तो वो दूसरों को भी करने नहीं देंगे, राइट? पहला पहला आंसर ये हो जाता है। अब इसमें इसमें और सब डिविजन्स निकाले तो इसमें वो लोग भी आते हैं जो मतलब जिनको मतलब सेटिस्फैक्शन मिलता है डीडॉस करने के लिए, you know like satisfy हो जाते हैं कि हाँ भाई चलो मैंने डीडॉस किया, बहुत मजा आया, बहुत मजा आया, बड़ा अच्छा लगा डीडॉस करके, लाइक एक वो भी होते हैं। देन एक कैटेगरी आती है इसी में, फर्स्ट केस में सेकंड कैटेगरी ये आती है कि भाई जेलस पीपल, लाइक दो जो जेलस होते हैं, बहुत बहुत जेलस हो जाते हैं कि भाई यार इस बंदे ने कैसे बना दिया, इस बंदे को इतने बंदे कैसे चले गए खेलने के लिए, यार हमारे पास कैसे नहीं आते, इसके पास कैसे चले गए। Like not only me but जैसे बाकी बाकी सर्वर्स भी है उनको भी डीडॉस पड़ता होगा, सो उनकी बात भी कर रहा हूँ मैं, ओवरऑल सबकी बात कर रहा हूँ। तो लाइक जेलस पीपल भी इसमें आते हैं। ये होगी फर्स्ट कैटेगरी के सब डिवीजन भी मैंने इसे कवर कर लिए। अब इसमें आते हैं second second category, second answer है इसका, जिसमें ऐसे लोग होते हैं जो मुझे लगता है कि अब देखो यार डीडॉस मार सकते हो, उस, उसमें थोड़ी बहुत तो स्किल्स है, थोड़ी बहुत तो स्किल्स है, बंदा लाइक डीडॉस मार रहा है, ठीक है, या फिर स्किल्स नहीं है बट किसी और के थ्रू डीडॉस मरवा रहा है पैसे दे के या कार्डिंग करके। तो मैं आपको यही बोलूंगा कि भाई अगर आप में कुछ भी अगर आपको करना है तो आप कांटेक्ट करो, मुझसे कांटेक्ट करो या किसी और लोगों से कांटेक्ट करो जो आपके टैलेंट को या आपको शायद थोड़ा एक चांस दे कि ठीक है भाई आप भी खेलना चाहते हो या आप भी कुछ बनाना चाहते हो या आप भी कुछ करना चाहते हो तो आपको हम चांस देते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने इंडियन इंडियन डेवलपर्स को चांस दिया, ठीक है, ताकि उनको भी थोड़ा रिकग्निशन मिले, वो भी, उनको भी लोग जाने कि हाँ भी हमारे इंडिया में भी कोई ऐसे लोग हैं जो इस लेवल पे काम करते हैं। ऑफकोर्स फॉरेन लेवल बहुत ऊपर होता है, बट क्यों ना अपन इंडिया को ही सपोर्ट करें, सिंपल सी बात है। तो मैं ये सोचता हूँ कि यार मे बी शायद जो डिडॉस मारते हैं शायद उनको चांस नहीं मिला होगा, इसलिए वो अपना फ्रस्ट्रेशन निकालने के लिए लोगों पे डीडॉस मारते होंगे कि भाई मैं इस पे डीडॉस मारूंगा। एंड सेकेंड रीजन ये भी हो सकता है कि लाइक वो एक डीडॉस कम्युनिटी में बताना चाहते हो कि देख भाई मैं भी यहाँ पे हूँ, मैंने भी डीडॉस मार के दिखाया। तो मैं आपको सच एक चीज़ बता रहा हूँ कि इससे कुछ नहीं होता। आप मतलब वैसे देखो पैसे दो चीज़ें होती है, पैसे खर्च करके डीडॉस मारना और एक होता है कार्डिंग करके। तो जो डीडॉस मारते हैं मुझे लगता नहीं कि तुम्हारी इतनी औकात है कि तुम खुद के पैसे डाल के एक अच्छी अच्छी आईपी खरीद के डीडॉस मारो हमारे सर्वर पे या किसी के सर्वर पे, तुम्हारी इतनी औकात मेरे को लगती नहीं है। रही बात कार्डिंग की, तो कार्डिंग कर सकते हो। कार्डिंग आजकल अठारह अठारह बीस बीस पंद्रह पंद्रह साल के लौंडे भी कार्डिंग कर रहे हैं, तो कार्डिंग करके तुम डीडॉस मार सकते हो। लेकिन एक चीज़ ध्यान में रखो कि इससे कुछ नहीं हो रहा ब्रो, इससे तुम्हें कुछ भी हासिल नहीं हो रहा, इससे तुम तुम्हारा नाम नहीं बन रहा। हम लोग ट्राई कर रहे हैं कि हम लोग इंडिया में एक आरपी कम्युनिटी बिल्ड कर सके, लोगों को खेल खेलने को एक प्लेटफॉर्म दे सके, काफ़ी अच्छे अच्छे लोग आरपी करें। जैसे मेरा मोटिव है कि अभी जैसे सिक्सटी फोर का स्लॉट है तो हम बहुत जल्दी इसको लाइक विद इन एक हफ्ता हम इसको हंड्रेड हंड्रेड स्लॉट करने वाले हैं। देन और अगर मौका मिला तो और लाइक वन फिफ्टी टू हंड्रेड जितना हो सके उतना पूरी कोशिश करेंगे। तो इससे इंडिया में ही अच्छे आरपी प्लेयर्स बढ़ेंगे, लोग आरपी सीख सकेंगे, जिनको आरपी नहीं आती, जो लोग सिर्फ स्ट्रीम देख पाते हैं वो भी शायद उनको खेलने का मौका मिलेगा, वो भी सीख सकेंगे। तो इट्स जस्ट अ रिक्वेस्ट यार, मत करो डीडॉस वगैरह, ना किसी मेरे सर्वर पे, बाकी के सर्वर पे भी, वो भी मेहनत कर रहे हैं, हम लोग भी मेहनत कर रहे हैं। एक महीना पूरी मेहनत की है पूरी टीम ने, स्टाफ लोगों ने पूरी मेहनत की है, डेवलपर्स ने पूरी मेहनत की है। फिर अभी कुछ लोग ऐसे भी जिनको मैंने सिक्योरिटी सिस्टम के लिए रखा हुआ है, वो लोग भी बेचारे दिन दिन भर रात रात भर रहते हैं डिस्कॉर्ड पे मेहनत करते हैं। सो वही है, डीडॉस वगैरह अगर कर रहे हो किसी के और के भी सर्वर पे कर रहे हो या मेरे भी कर रहे हो तो मत करो, ठीक है। हर सर्वर मेरे लिए इक्वल है और हर सर्वर यही मोटिव रखता है कि इंडिया कम्युनिटी आगे बढ़े, आरपी कम्युनिटी बोलो या जो भी है, ठीक है, यही है। तो कोई भी अगर डीडॉस करने वाला बंदा अगर सुन रहा है, देख रहा है या किसी को आप जानते हो तो इतनी छोटी सी क्लिप काट करके भेज देना उनको। एंड बस एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग भी आओ खेलने के लिए, मज़े करो, चिल करो, एंजॉय करेंगे साथ में मिलके। बाकी तो यार आपकी मर्जी, मैं तो भाई भगवान नहीं हूँ कि आपका दिमाग चेंज कर दूँ। चलो एनीवेज गाइस, मिलते हैं। आया मैं बंद करके, ठीक है।
हाँ।
Alright guys, love you all, take care. अभी फिलहाल के लिए हमारा जीटीए सर्वर डाउन है, कुछ काम चल रहा है, सिक्योरिटी वाला भी काम चल रहा है, तो सर्वर डाउन है, मुझे भी मैसेज आ गया है। तो होपफुली अगर जल्दी ठीक हो गया तो हम स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। एंड होपफुली शाम में हम स्ट्रीम कर पाएंगे, ओके। तो यप, मिलते हैं। Love you all guys, take care, bye bye, peace out, love you.